Hello friends, welcome to Madhav Dresses. आज की वीडियो में देखिए फ्रेंड्स, हम कॉटन की एक सीधी पट्टी से लड्डू गोपाल जी की बहुत ही हैवी ड्रेस तैयार करेंगे और इस ड्रेस को आप किसी भी ओकेशन पर, जन्माष्टमी पर, हरियाली तीज पर, रक्षाबंधन पर, किसी भी ओकेशन के लिए बना सकते हैं। तो इसमें देखिए हमने ना किसी बूटी का यूज़ किया है, ना किसी चौड़ी लेस का यूज़ किया है, सिर्फ एक सीधी पट्टी की हेल्प से बहुत ही सुंदर ड्रेस तैयार होने वाली है। तो इसलिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा लास्ट तक, बीच में स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा। अब सबसे पहले देखिए हमें क्या करना है, हमें एक डायामीटर कट करना है जो कि हमने यहाँ पर कट कर लिया है और देखिए ये है साढ़े आठ इंच का। अभी ये जो ड्रेस है ये देखिए पाँच और छः नंबर काना को तो बहुत आराम से आएगी। अगर आप बड़ा घेरा पहनाना चाहते हैं तो आप चार नंबर को भी इसको पहना सकते हैं। बाकी आप सभी साइज में इस ड्रेस को बना सकते हैं। अभी वीडियो में मैं आगे आपको सिखाऊंगी, सिर्फ आपको डायामीटर छोटा या बड़ा करना है, बाकी ड्रेस बनाने का सेम सेम प्रोसेस यही रहेगा जो कि मैं आपको वीडियो में सिखाऊंगी। तो आप हर साइज में भी इसको बना सकेंगे, जितने नंबर के भी आपके लड्डू गोपाल हैं। अब जैसे देखिए हमने यहाँ पर साढ़े आठ इंच का ये डायामीटर कट कर लिया है और फिर हमने दो अस्तर के कपड़े कट किए हैं, इसके ऊपर हमने डायामीटर को रख दिया है। अब इसके चारों तरफ किनारी पर हम सिलाई लगा लेंगे। अब सिलाई लगाने के बाद देखिए जो हमारा ये कपड़ा था इसमें हमने थोड़ी थोड़ी दूरी पर ऐसे कट लगा दी हैं, जिससे कि हम पलटेंगे तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। वैसे अगर हम कट नहीं लगाते हैं तो भी हमें इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। तो अब हमें करनी है कमर कट, तो उसके लिए इसको फोल्ड कर देंगे। यहाँ से देखिए सिलाई से सिलाई मिलाएंगे और फिर ऐसे हमने फोल्ड कर दिया, फिर एक बार फिर फोल्ड करेंगे। यहाँ पर भी देखिए ये सिलाई से सिलाई यानी कि बुकरम से बुकरम को मिला देंगे और मिलाने के बाद कमर का मार्क लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं पॉइंट सेवन फाइव पर यानी कि पौना इंच पर इस पर मार्क लगाऊंगी और इस मार्क को लगाने के बाद इसको हम यहाँ से गोलाई करेंगे और इस गोलाई की हमें कटिंग करनी है। फिर हम एक साइड से यहाँ पर मार्क करेंगे और यहाँ से भी इसको कट कर देंगे। अब हमें इसको पलट करके सीधा करना है। देखिए तो यहाँ से देखिए दो कपड़े हमारे पास हैं नीचे की साइड ये अस्तर के, तो एक को इस हाथ में पकड़ लेंगे ऐसे और एक को इस हाथ में, और फिर इसको धीरे धीरे से पीछे की साइड निकालते हुए चले जाएंगे। बहुत आराम से हम इसको ऐसे करके पलट देंगे तो इस तरह से ये पूरा सीधा हो जाएगा, ये देखिएगा। और फिर इसमें अंदर थोड़ा सा हाथ दे करके इसको सेट कर देंगे और इसकी किनारी को देखिए हाथ से मिला करके इसको देखिए ऐसे प्रेस करते जाएंगे। इसकी सिलाई देखिए हमें यहाँ से ऐसे पकड़नी है और इसको हाथ से प्रेस कर देना है तो अच्छे से सेट हो जाएगा। सेट करने के बाद फिर हमें क्या करना है, जो ये ओपन साइड है यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। अब ये हमारा बेस बन करके तैयार हो गया है। अब इसको हम देखिए जो हमने सीधी पट्टी बनाई है उससे डेकोरेट करेंगे। तो देखिए ये पट्टी मैंने आपको दिखाई थी, इस तरह की हमें पट्टी बनानी है। तो देखिए किस तरह से बनाएंगे हम, इस तरह से देखिए एक पट्टी कट करेंगे। यहाँ पर मैंने ये कॉटन की पट्टी को कट कर लिया है और देखिए इसकी जो चौड़ाई ली है मैंने यहाँ पर ये साढ़े तीन इंच ली है और लंबाई में हम दो तीन पट्टी पूरे अर्ज की कट कर लेंगे।
जितनी भी लगेगी लग जाएगी। अब इस पट्टी को देखिए, एक बार ऐसे फोल्ड करना है, एक बार ऐसे फोल्ड करना है और फिर एक बार फिर से फोल्ड कर देना है। ये हमारी एक इंच चौड़ी पट्टी हम इसको तैयार करेंगे सिलाई लगा करके इधर की साइड, और सिलाई लगाने के बाद इसके ऊपर गोटा लगा देंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर ये गोटा लगा करके पहले से ही पट्टी तैयार कर ली है। अब इसमें हमें देखिए क्या करना है, इसमें हमें पीस कट करने हैं। यहाँ पर ये देखिए, यहाँ से चार इंच का एक पीस ले, लेंगे और उसको कट कर देंगे। फिर यहाँ से चार इंच का लेंगे तो चार चार इंच की पट्टियाँ हमें कट करके रखनी है। अब यहाँ पर देखिए ये पट्टियाँ मैंने कट कर ली है। अब इन पट्टियों को देखिए हम ऐसे पकड़ेंगे, गोटा रखेंगे ऊपर की साइड और इसको यहाँ से सेंटर से ऐसे फोल्ड करेंगे और एक दूसरी के ऊपर चढ़ा करके इस तरह से रख देंगे। तो ये देखिए इस तरह बनेगा और यहाँ पर लगा देंगे हम सिलाई। और ऐसे ही करके हमें सारे पीस अपने रेडी करने हैं। यहाँ से ऐसे चढ़ाएँगे, इसको तैयार करेंगे, फिर दूसरी पट्टी लेंगे, गोटा ऊपर की साइड रखेंगे, सेंटर से फोल्ड करेंगे और एक दूसरी के ऊपर चढ़ा करके रख देंगे। तो इस तरह से हमें कुछ पीसेस तैयार करके रखने हैं। तो चलिए कर लेते हैं, फिर दिखाती हूँ आगे आपको कि हमें कैसे करना है। अब देखिए जब हम सारे पीसेस को इस तरह से तैयार कर लेंगे तो फिर इनको कैसे लगाएँगे। ये देखिए हमारा बेस है। पहले हम एक पीस को यहाँ पर रखेंगे और देखिए इसको हमें जितना बाहर निकालना है, आप इसको ज़्यादा भी निकाल सकते हैं इतना बाहर। अगर आपको ड्रेस की ये जो डायामीटर है ज़्यादा रखना है तो थोड़ा सा इसको बाहर निकाल लें, इतने सिर्फ एक पैर का रखें, फिर सिलाई लगाएँ। अगर आपको कम डायामीटर रखना है तो इसको देखिए आधा अंदर की तरफ रख दें और आधा ये बाहर की तरफ इतना निकाल दें इसको। तो यहाँ पर देखिएगा मैं कितना इसको अंदर रखूंगी, इसको नाप लेते हैं। यहाँ पर देखिए ये पौना इंच है, तो मैं पहले क्या करूंगी, पौना इंच पर इस तरह से मार्क लगा लूंगी पॉइंट सेवन फाइव पर। पूरे डायामीटर पर हम इसी तरह मार्क लगाएंगे, जिससे कि आपको देखिए इसमें लगाने में कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। अगर आप मार्क नहीं लगाएंगे तो ऊपर नीचे हो सकता है। अब जब हम इस मार्क को लगा लेंगे तो देखिए एक पीस को ऐसे लेंगे और देखिए यहाँ पर रख देना है हमें इसके ऊपर। ये जो हमारी सिलाई है ये इसके ऊपर हमें ऐसे रखनी है और रखने के बाद हमें यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। फिर दूसरा पीस लेंगे और देखिए थोड़ा सा इसके ऊपर चढ़ा करके, ज़्यादा हमें नहीं चढ़ाना है। अगर अलग रखेंगे तो ये अलग अलग नजर आएगा, थोड़ा सा ऊपर चढ़ाएंगे और इसको रख के यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। फिर तीसरा लेंगे और इसको भी ऐसे ही रख करके सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से देखिए पूरे सर्कल पर मैं इनको ऐसे ही सिलाई लगा के तैयार कर दूंगी। अब एक लेयर को देखिए हमने यहाँ पर लगा दिया है। अब हम इसमें दूसरी लेयर लगाएंगे। तो देखिए यहाँ से इस तरह से ऐसे लेंगे इसको पीस को और देखिए इसके ऊपर थोड़ा सा चढ़ा करके देखिए आधा हम ऊपर रखेंगे और आधा नीचे रखेंगे। और फिर अगर आपको देखिए यहाँ पर भी मार्क लगाना है तो आप लगा सकते हैं। देखिए यहाँ से इससे देखिए सिलाई से नापेंगे हम, सिलाई से हमारा ये एक इंच है तो एक इंच पर आप मार्क लगा लें। ये देखिएगा इस तरह से।
इस तरह से एक एक इंच पर आप मार्क लगा लेंगे और मार्क लगाने के बाद इस मार्क के ऊपर इन पीसीस को ऐसे रखते जाएँगे। जैसे हमने पहले वाली लेयर लगाई है, इसी तरह से देखिए हमें इसको लगा देना है। हल्का हल्का सा एक दूसरे के ऊपर चढ़ा करके और इस तरह से इसको सिल देना है। तो देखिए मैं दूसरी लेयर भी लगा लेती हूँ, फिर उसके बाद आपको दिखाऊँगी कि आगे हमें क्या करना है। अब दूसरी लेयर भी हमने लगा ली है और इसके बाद देखिए हमें क्या करना है, हमें यहाँ से यहाँ तक इसको मेज़र करना है। तो देखिए ये सिलाई तक हमारा पौने दो इंच है। हमें यहाँ पर नेट की पट्टी से फ्रिल बनानी है, यानी कि प्लेट्स। तो मैं यहाँ पर दो या सवा दो इंच इतना हमें इसको कवर करना है पोर्शन को। तो मैं नेट की पट्टी कट करूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये सवा दो इंच नेट की पट्टी को कट कर लिया है और इनमें हम बनाएँगे प्लेट्स। यहाँ पर मैंने तीन पट्टी पूरे अर्ज की कट की है। यहाँ पर इस तरह से प्लेट्स बनाएँगे एक दूसरी के ऊपर करते हुए। गहरी गहरी हमें प्लेट्स एक दूसरे के ऊपर करते हुए लगानी है और सिलाई करते जाना है। जब हम इसको सिल लेंगे, प्लेट्स लगा लेंगे तो सारी प्लेट्स को देखिए यहाँ से ऐसे रखते जाएँगे और पूरी कमर पर इन प्लेट्स को सिल देंगे। अब हमें इसे करना है लॉक। तो देखिए दोनों साइड यहाँ पर है, इनको हम टिश्यू रिबन से लॉक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए टिश्यू रिबन को लेंगे इस तरह से और नीचे से थोड़ा सा इसको फोल्ड कर देंगे और फोल्ड करने के बाद नीचे की साइड से हम इसको लगाएँगे यहाँ से। तो देखिए जो ये हमारा बेस है, यहाँ से हमें इसको लगाना है, ऊपर पट्टी से नहीं लगाना है। जहाँ पर ये बेस है जितना दिखाई दे रहा है, यहाँ से इसको आधा नीचे रखेंगे, आधा ऊपर, और इस तरह से फोल्ड करते जाएँगे और रिबन से इसको लॉक कर देंगे। दोनों साइड हम लॉक करेंगे और लॉक करने के बाद फिर हमें बनाना है इसमें यहाँ पर नेफा। तो नेफे के लिए मैंने देखिए ये पट्टी कट की है और इस पट्टी का मेजरमेंट है यहाँ पर देखिए ये तीन इंच की है, आप इसको साढ़े तीन इंच भी ले सकते हैं। इस पट्टी को डबल करेंगे और डबल करेंगे, डबल करके इसके ऊपर ओपन साइड में सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाकर यहाँ से फोल्ड करेंगे और उल्टी साइड से इसको यहाँ से रखना शुरू करेंगे। और ये मैंने सीधी पट्टी कट की है, उरेबुआ पट्टी कट नहीं की है। इसको धीरे धीरे ऐसे घुमाते जाएँगे और खींचना नहीं है इसको, और ऐसे पूरी कमर पर पट्टी को लगा देंगे। पट्टी को लगाकर इसको हमने सीधी साइड कर लिया है, ऊपर की साइड, और अब इसमें लगा देंगे डोरी। तो देखिए यहाँ पर डोरी को लेना है और इसके अंदर रख देना है। और रखने के बाद ऊपर से पहले हल्का सा फोल्ड करेंगे, थोड़ा सा, और फिर एक बार फिर से फोल्ड कर देंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाते हुए जाएँगे। इस तरह से आप नेफा बनाएँगे तो बहुत ही परफेक्ट आपका नेफा बन करके रेडी हो जाएगा। बाकी मैंने नेफे की वीडियो अलग से अपलोड कर रखी है, उसका लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो आप उसको देखकर भी नेफा लगा सकते हैं। तो इस तरह से चलिए हम नेफा लगा लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए नेफा लगाने के बाद डोरी हमारी कितने अच्छे से घूम रही है। तो इस तरह से ही आप लगाइएगा। नेफे वाली वीडियो आप देख लीजिएगा डिस्क्रिप्शन में।
और देखिए इस तरह से हम बांधेंगे तो लटकन बहुत खूबसूरत लगेंगी। और ये भी मैंने सिखाई हुई है, आप उन वीडियोस को चेक करिएगा। और देखिए यहाँ पर बना लिए हमने ये इसकी चोली, फ्रिल वाली चोली, इसकी भी सेपरेट वीडियो है। अगर आप सीखना चाहते हैं इस चोली को तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, तो इसको भी आप बना लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, आज हमारी बिना बूटी के कितनी प्यारी ड्रेस बन करके रेडी हो गई है। इस घर, इस ड्रेस को आप घर पे भी वॉश कर सकते हैं बहुत आराम से, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी क्योंकि इसमें कोई बूटी वगैरह कुछ भी नहीं है। बहुत ही सुंदर ये ड्रेस बन करके तैयार हो गई है। और देखिए डायामीटर एक बार आपको दिखा दूँ तो यहाँ पर जो तैयार हुआ है ये देखिए साढ़े दस इंच का हुआ है। तो आप चार पाँच छः तीनों नंबर कान्हा जी को पहना सकते हैं। वैसे मेन ये पाँच नंबर के लिए है, लेकिन चार को थोड़ा बड़ा घेरा आएगा और छः नंबर कान्हा जी को थोड़ा सा छोटा घेरा आएगा। तो आप तीनों साइज़ के लिए आप बनाइए। वैसे आप हर साइज़ में डायामीटर कट करके इसको बना सकते हैं सेम प्रोसेस से जैसे मैंने बताया है। अगर अगर आप इसको छः नंबर से बड़ी बनाए चा, बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए जैसे मैंने ये दो रो लगाई हैं तो आप इसको यहाँ पर तीन रो लगा लें इन वाली पट्टियों की और फिर उसके बाद लगा दे बीच में ये फ्रिल। तो इस तरह से बड़े साइज़ में भी आप इसको बना सकते हैं। छोटे साइज़ में आप एक लगा लें और फिर ये फ्रिल लगा दें। तो इस तरह से ज़ीरो नंबर एक नंबर में आप एक पैटर्न बना करके ये एक लगा करके फिर फ्रिल बनाएँगे तो आपकी ड्रेस बहुत ही खूबसूरत बन करके तैयार हो ड्रेस कैसी लगी? अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे कुछ नया लेकर, तब तक के लिए राधे राधे।